हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है मेरे चैनल पर। आज की वीडियो में मैं आपको तेल के खाली डब्बे का एक बहुत ही सुंदर रीयूज बताऊँगी, जिस डब्बे को हम बेकार समझ के फेंक देते हैं, जिस ऑयल को हम अपनी किचन में इस्तेमाल करते हैं, उसके ऐसे डब्बे आते हैं, दो लीटर या पाँच लीटर। आपके पास कोई भी डब्बा हो तो वो आप डब्बा ले सकते हैं। तो हम इन डब्बों को बेकार समझ के फेंक देते हैं, लेकिन आज जो मैं आपको इसका रीयूज बता रही हूँ, यह आइटम आपकी किचन में बहुत ही काम आएगा और ये बहुत ही यूजफुल है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। प्लीज़ वीडियो को पूरी देखें। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें, उससे आपको मेरी हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो चलिए हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इस डब्बे पे यहाँ पर ऐसे मार्क कर लेंगे। अगर आपको छोटा साइज़ में चाहिए तो आप ये थोड़ा सा नीचे मार्क कर सकते हैं, लेकिन ये दो लीटर वाला डब्बा है तो मैं इसमें यहाँ पर ऐसे मार्क कर रही हूँ। आप देख सकते हैं वीडियो में। तो इस तरह से चारों तरफ़ आपको मार्क कर लेना है। ये देखिए, अब जहाँ पे हमने मार्क किया है वहाँ से हम इसकी कटिंग करेंगे। तो आप चाकू या कोई कैंची किसी से भी आप इसकी कटिंग कर सकते हो। ये देखिए, ये मैंने इसकी कटिंग कर ली है, ये आप देख सकते हैं। अब हम इसको और भी डेकोर करने के लिए देखिए, सबसे पहले तो मैंने यहाँ पे चाकू गरम करके और इसकी जो किनारी है ऊपर इस पे रगड़ रही हूँ। इससे क्या है कि थोड़े बहुत जो ये कटता है तो ये हमारे हाथों में लगता है, तो इससे बिल्कुल प्लेन हो जाएगा। और इसका जो स्टिकर था वो भी मैंने निकाल दिया है। अब मेरे पास ये वेस्टेज नखुन पॉलिश पड़ी है। अगर आपके पास ऐसी नखुन पॉलिश है तो वो ले सकते हैं या फिर कोई कलर भी ले सकते हैं। वैसे आप इसको सिंपल भी रख सकते हैं, लेकिन मैं इसको एकदम बहुत ही फैंसी बनाने वाली हूँ, तो यहाँ पे मैं नाखून पॉलिश का इस्तेमाल कर रही हूँ। जो भी वेस्टेज आपके पास हो उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह आप देख सकते हैं, आप कोई भी डिजाइन इस पे बना सकते हैं, कलर से भी बना सकते हैं, नखून पॉलिश से भी बना सकते हैं। ये इससे क्या है कि ये हम इसको वॉश करेंगे, इसको साफ करेंगे कभी तो ये पानी से भी नहीं हटती है, इसलिए मैंने इसका इस्तेमाल किया है। आप वाटर प्रूफ कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं और आप इस पर कुछ भी नहीं लगाएँगे तो भी कोई टेंशन वाली बात नहीं है, क्योंकि ये कलरफुल है और बहुत ही अच्छी लगेगी उसे। तो यहाँ पे मैं चारों तरफ इसी तरीके से इसमें डिजाइन कर लूँगी। ये आप देख सकते हैं मैंने ये हल्का सा यहाँ पर डिजाइन किया है, ये देखिए। तो डिजाइन आप आपकी पसंद से कर सकते हैं।
ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है, लग भी नहीं रहा कि हमने ये तेल के डब्बे से बनाया है। अब इसका रीयूज क्या है वो भी मैं आपको बता दूं, इसका इस्तेमाल क्या है। तो ये देखिए, ये मेरे पास सामान आप देख सकते हैं, काफ़ी बड़ा बड़ा सामान है और कितना सारा सामान है ये भी आप देख सकते हैं। अब आप इस तरीके से अपने कोई भी सामान को इसमें रख सकते हैं जो बड़े आइटम है। देखिए जो मार्केट से हम लाते हैं उसमें छोटे आइटम आते हैं, छोटी चम्मच वगैरह खाने की, और इसमें आप बड़े-बड़े सामान भी रख सकते हैं। और सबसे ख़ास बात है कि इसकी जो नीचे से विड्थ है वो ज़्यादा होती है तो ये साइडों में गिरता नहीं है इधर उधर। इसमें आप इजीली सामान रख सकते हो और इसमें काफ़ी सारा सामान आ जाता है। जैसे कि आप देख रहे हो मैंने इसमें कितना सारा अपना सामान रख लिया है। और आप इसको अपनी प्लेटफॉर्म पे रखिए ताकि आपको कुकिंग करते समय कोई भी सामान ढूंढने में परेशानी ना हो, क्योंकि आप आसानी से इसमें से सामान ले सकते हैं। नहीं तो क्या है कि ये हमारे जो आइटम है ये बर्तनों में गुम जाते हैं और फिर हमको इनको ढूंढने में टाइम लगता है। तो आप इसको प्लेटफॉर्म पे ही रख लीजिए, आपके गैस चूल्हे के पास या फिर, फिर सिंक के पास में, और इस तरह आप अपने सामान को इसमें ऑर्गेनाइजेशन कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। तो प्लीज़ वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स करके बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें, उससे आपको मेरी हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो फिर मिलेंगे कोई नई वीडियो के साथ।